हेलो गाईज, जैसा कि आप सभी जानते ही है हमारा स्टेनो फॉर ओल यूटूब चनल है या हम बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको ग्लास दो फ्लब करे रहे हैं सभी अस्ती शब्द प्रती मिनिट की गती के लिए तैयार रहे हैं अद्यक्ष महोदे हमको अनेक परिवर्तन अवस्य ही करने हैं और मैं स्वीकार करूंगी की रास्ता बिलकुल साफ नहीं है और उसे बनाना हमारा काम है यह काम कैसे किया जाए परिवर्तन कैसे लाया जाए इसे निश्चित करने के लिए भी हम आपके सहयोग और सहायता से नीती निर्धारित कर सकते हैं अध्यक्ष जी ने अपने भाषन में एक पुस्तक का जिक्र किया जो बिश्व भर के विचार सील लोगों पर अपनी छाप छोड रही है यह पुस्तक है फीचर शौक लेकिन दुनिया भर में अर्थ, स्वास्त और सामाजिक कल्यान के छेत्र में आज नए विचारों का उदे हो रहा है क्योंकि लोगों को जो कुछ चाहिए उसके लिए पुराने तौर तरीके परियाप्त नहीं सिद्ध हो रहे हैं हो सकता है कि हमारे यहां की नौजवान पीडी को यह बात का बैसा एहसास ना हो जैसा की अन्य देशों के विचार सील विकास सील लोगों को है लेकिन वे उस भावना से बहुत दूर नहीं है इसलिए यही मौका है कि हम साहस से काम लें और जीवन के सभी पक्छों के बारे में नए ढंग से सोचें तथा ऐसी रह निकालें जो हमें अपने लक्षे तक ले जाने वाली हो हम लक्षे को कुछ बर्सों में ही नहीं प्राप्त कर सकते और मैं समस्ती हूँ कि कोई हम से इसकी आशा भी नहीं करता जो नितांत गरीव हैं वे भी चमतकार की आशा नहीं करते लेकिन वे यह अवश्य चाहते हैं कि हम सही दिशा में आगे बढ़ें वे यह आशा अवश्य करते हैं कि चीजें ऐसे ढंग से बदलेंगी कि उनके हितों का भी ध्यान रखा जा सकें इसलिए मुझे आशा है कि हम वही एकता और द्रणता प्रदर्शित कर सकेंगे राश्ट्रिये लक्षे के प्रती वही चिंता व्यक्त कर सकेंगे जो हमने पिछले वर्स के संकट के दोरान की थी यह आर्थिक संकट हमारे लिए कुछ कम गंभीर नहीं है और यह लक्षे जनता के लिए बहतर जीवन संभव बनाने के लक्षे उन सब विजियों से युद्ध में विजय से भी बड़ी एक जीत है हमने पश्चिम की आर्थिक और वित्य प्रणाली को अपनाया है और हम प्रगती तथा विकास का मुल्यंकन पश्चिमी मापदंडों से करना चाहते हैं जो हमारे यहां की परिस्थितियों में संगत नहीं है और हमारे लक्षे से तो मैं भी कम संगत है मैं लंबे समय से अनुभव करती रही हूं की वर्तमान आर्थिक आर्थिक सिध्धान्त विक्सित विकास सील देशों की समस्याओं को जटिल बनाते हैं अद्यक्ष महोदें आज देश में जागरण की लहर दोड रही है चारो ओर आशावादिता और आत्मविश्वास है साथ अधीरता भी देखने को मिलती है आपने युद्ध का उलेख किया इसमें कोई संदेह नहीं की उसमें हमारी जीत से आत्मविश्वास की भावना को बल मिलेगा यह भावना सुद्रण हुई है की हम जिस काम को लेते हैं उसे पूरा कर सकते हैं किसी चुनोती का सामना कर सकते हैं लेकिन मैं समझती हूँ की लोगों की आशावादिता केवल इसी कारण से नहीं है बलकि इस एक एहसास के कारण है की अंशता ऐसी दिशाग्रहन का कीज़ सकती सकी है जिसमें उनकी जरूरतों पर विचार किया जा रहा है अंतता उन चीजों में बदलाव लाने की कोशिश देखने में आ रही है जो परिस्थितियों के अनुकूल नहीं है या गरीवी हटाने के लिए हमारे कारेक्रमों को तेजी से लागू करने के सक्षम आती है यह भावना आज तूरदराज के इस्थानों में रहने वालों तक भी पहुँच चुकी है और इस निर्नायक मौके पर यह हम सब लोगों का जो अपने अपने काम में चोटी पर है दायत्व है कि हम सभी साधनों को जुटा कर आगे बढ़ें हमारे पास अंतता काल नहीं है जैसा कि मैं पहले एक मौके पर कह चुकी हूँ कि हमें अगले तीन या अधिक से अधिक चार वर्षों में निर्नायक कदम उठा लेने है अगर इस दौरान हमने यह दिखा दिया कि हमारा रास्ता लोकतंत्र का है शांती का सहयोग का है एक दूसरे की मदद करने का है अगर तीन या चार वर्षों में हम यह दिखा सके कि यह रास्ता हमें आगे ले जाता है तब मैं समस्ती हूँ कि हमें भारत के भविश्य को लेकर किसी तरह की आशंका पालने की आविश्यक्ता नहीं है लेकिन अगर हम इसमें किसी भी कारण से असफल रहे चाहें सरकार की गलतियों से या उध्योग व ब्यवसाय की तुरुटियों से या एक वर्ग द्वारा अन्य वर्गों की अपेक्छा अपने अधिकारों को और जरूरतों के बारे में अधिक तीब्र भावना के कारण तो हम सब को एक साथ कटनाईयां जेलनी होंगी किसी एक या दूसरे वर्ग को नहीं बलकी पूरे देश को इस प्रकार हम एक महत्पपूर मोल पर खड़े हैं और समय आ गया है कि हम उस सब पर नए सिरे से विचार करें मैं यह भी कह रही कि हमें सभी चीजें जाड़ पौँच कर अलग कर देनी चाहिए यह हमारा डिक्टेशन था